ये संख्या के एक सफाई से व्यवस्थित किए गए ढेर की तरह लग सकता है, लेकिन वास्तव में ये गणितीय खजाना है। भारतीय गणितज्ञ इसे मेरू पर्वत की सीढ़ी कहते हैं। ईरान में यह खय्याम त्रिभुज है और चीन में यह यांगवे का त्रिभुज है। अधिकांश पश्चिमी दुनिया के लिए इसे फ्रांसीसी गणितज्ञ पास्कल के बाद पास्कल के त्रिभुज के रूप में जाना जाता है, जो थोड़ा अनुचित लगता है क्योंकि वो इसमें देर से आए थे, लेकिन उनके पास योगदान करने को अभी भी बहुत कुछ था। तो इसमें ऐसा क्या है जिसने दुनिया भर के गणितज्ञों को इतना आकर्षित किया है? संक्षेप में ये पैटर्नों और रहस्यों से भरा हुआ है। पहले और महत्वपूर्ण पैटर्न है जो इसे उत्पन्न करता है। एक से शुरू करें और इसके दोनों ओर अदृश्य शून्य की कल्पना करें। उन्हें एक साथ जोड़ें, इससे आप अगली पंक्ति बनाएंगे। अब इसे बार-बार करें, आगे बढ़ते रहें और आपको कुछ इस तरह का मिलेगा। हालांकि वास्तव में पास्कल का त्रिभुज असीम रूप से चलता है। अब प्रत्येक पंक्ति स्वरूप x plus y raise to the n के द्विपद विस्तार के गुणांक कहलाती है, जहां n पंक्ति की संख्या है और हम शून्य से गिनती शुरू करते हैं। यदि n दो है तो इसे बढ़ाते हैं तो x squared plus two x y plus y squared मिलेगा। चर राशियों के सामने वाले गुणांक या संख्याएं वही हैं जो पास्कल के त्रिभुजों की उस पंक्ति में संख्याएं हैं। आपको वही चीज n बराबर तीन के साथ दिखाई देगी जो इस तरह फैलती है। तो इन सभी गुणांकों को देखने के लिए त्रिकोण एक त्वरित और आसान तरीका है, लेकिन और भी बहुत कुछ है। मसलन हर पंक्ति में संख्याओं को जोड़ें और आपको दो की क्रमित घातें मिलेंगी, या दी गई पंक्ति में हर संख्या को दशमलव प्रसार का भाग माने। दूसरे शब्दों में पंक्ति दो one times one plus two times ten plus one time hundred है, आपको 121 मिलेगा जो 11 स्क्वायर्ड है। और नजर डालें कि क्या होता है जब आप छह पंक्ति के लिए एक ही चीज करते हैं। इससे सत्रह लाख इकहत्तर हजार पांच सौ इकसठ आता है जो 11 टू द सिक्स है, और आगे भी। इसके अलावा ज्यामितीय अनुप्रयोग भी हैं। विकर्ण को देखें, पहले दो बहुत दिलचस्प नहीं हैं, सभी इकाई संख्याएं और फिर घनात्मक पूर्णांक जिन्हें प्राकृतिक संख्या भी कहा जाता है। लेकिन अगले विकर्ण की संख्याओं को त्रिभुज संख्याएं कहा जाता है, क्योंकि यदि आप उतने बिंदु लेते हैं तो आप उन्हें समबाहु त्रिभुजों में एकत्रित कर सकते हैं। अगले विकर्ण में चतुष्फलकीय संख्याएं होती हैं, क्योंकि इसी तरह आप इन कई गोलों को चतुष्फलक में एकत्रित कर सकते हैं।
या इसके बारे में सभी विषम संख्याओं में छायांकित करें। जब त्रिभुज छोटा होता है तो ज़्यादा नहीं दिखता, लेकिन जब आप हज़ारों पंक्तियों को जोड़ते हैं तो सियपिंस्की का त्रिभुज फ्रैक्टल मिलता है। ये त्रिभुज सिर्फ़ कला का एक गणितीय काम नहीं है, ये काफ़ी उपयोगी भी है, खासकर जब कॉम्बिनेटोरिक्स के क्षेत्र में संभाव्यता और गणना की बात आती है। मान लें कि आप पाँच बच्चे पैदा करना चाहते हैं और तीन लड़कियों और दो लड़कों के अपने सपनों का परिवार होने की संभावना जानना चाहते हैं। द्विपद विस्तार में ये लड़की घन लड़के की घात पाँच से मेल खाती है, इसलिए पंक्ति पाँच में पहली संख्या पाँच लड़कियों से मेल खाती है और अंतिम पाँच लड़कों के साथ मेल खाती है। तीसरी संख्या वो है जिसकी हम तलाश कर रहे हैं। पंक्ति में सभी संभावनाओं के योगफल से दस, अतः दस बटे बत्तीस या इकतीस दशमलव दो पाँच प्रतिशत। या यदि आप बारह दोस्तों के समूह में से पाँच खिलाड़ियों की बास्केटबॉल टीम को बेतरतीब ढंग से चुन रहे हैं तो पाँच के कितने संभावित समूह होंगे? संयोजक पदों में इस समस्या को बारह पाँच चुनते हैं के रूप में व्याख्यांशित किया जाएगा और इस सूत्र के साथ गणना की जा सकती है, या आप त्रिकोण पर पंक्ति बारह के छठे तत्व को देख सकते हैं और अपना उत्तर प्राप्त कर सकते हैं। पास्कल के त्रिकोण में पैटर्न गणित के सुंदर परस्पर बुने हुए फैब्रिक का एक साक्ष्य है और ये आज नए रहस्यों को प्रकट कर रहा है। उदाहरण के लिए गणितज्ञों ने हाल ही में इस तरह के बहुपदों के विस्तार करने का एक तरीका खोजा। हमें आगे क्या मिल सकता है? अच्छा, ये आप पर है। आप गणित को कुछ बहुत ही अप्रत्याशित स्थानों पर पा सकते हैं। उदाहरण के लिए एक मधुमक्खी के छत्ते को लें। ये छोटे कीड़े इन पूरी तरह से ज्यामितीय और गणितीय रूप से कुशल घरों का निर्माण कैसे करते हैं, जानिए इस वीडियो से।